नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश वेदर अपडेट अपडेट में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और चर्चा होने जा रही है यहाँ पे आज के मौसम के हाल की। देख रहे हैं कि अब मानसून के बाद धीरे-धीरे हल्की ठंड महसूस की जाने लगी है। अभी कुछ दिन पहले जो हल्की बारिश हुई थी उसके चलते अब कहीं ना कहीं ठंड महसूस की जा रही है। अब आज का मौसम और आने वाला मौसम कैसा रहेगा और क्या बारिश की संभावनाएं बनती हुई नजर आ रही हैं आपके राज्य के अंदर, ये जानने की कोशिश करेंगे। तो दिल्ली एनसीआर में मौसम के बदलते मिजाज का नजारा आज सुबह बृहस्पतिवार देखने को मिल चुका है। दिल्ली एनसीआर के लोगों ने बृहस्पतिवार को न केवल ठंड महसूस की बल्कि कुछ लोग तो गर्म कपड़ों में भी नजर आए। खासकर मोटरसाइकिल और अन्य दो पहिया और तीन पहिया वाहनों के जरिए घरों से निकले लोग गर्म कपड़ों में नजर आए। गौरतलब है कि पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के चलते शनिवार से लेकर सोमवार सुबह तक दिल्ली एनसीआर में बारिश हुई थी, जिसके बाद ठंड में इजाफा होना शुरू हुआ। बताया जा रहा है कि ठंड इसी तरह रहेगी और दिवाली के आसपास इसमें इजाफा हो सकता है। गौरतलब है कि पिछले साल भी अक्टूबर महीने में ही ठंड की शुरुआत हो गई थी। इस दौरान सामान्य तौर पर न्यूनतम तापमान 15 से 16 डिग्री सेल्सियस रहता है, लेकिन इसमें गिरावट देखी गई थी। आईएमडी के क्षेत्रीय पूर्वानुमान केंद्र के प्रमुख के मुताबिक आकाश में बादल नहीं छाए होना तापमान में कमी का एक मुख्य कारण है। दरअसल दिल्ली में पिछले साल सबसे कम तापमान 31 अक्टूबर 1937 को 9.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं स्काईमेट वेदर के उपाध्यक्ष का कहना है कि एक पश्चिमी विक्षोभ के असर से 23 और 24 अक्टूबर को बादल छाए रहेंगे। इस दौरान हवा की गति कम हो जाएगी और कहीं-कहीं बहुत ही हल्की बारिश भी हो सकती है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग भी ने भी कुछ अगले दिनों के लिए दिल्ली एनसीआर समेत देश के कुछ हिस्सों में बारिश का पूर्वानुमान जताया है। गौरतलब है कि अक्टूबर महीने में दिल्ली में चौरानवे दशमलव छह मिलीमीटर बारिश हुई, जो 1960 के बाद से अब देखी गई है। इससे भी पहले सितंबर महीने में 1944 के बाद सबसे अधिक बारिश होने का रिकॉर्ड बना था। बता दें कि शनिवार और रविवार के बाद सोमवार सुबह भी दिल्ली एनसीआर में जोरदार बारिश हुई थी। तो यानी कि जिस हिसाब से अभी ठंड हल्की में हल्की महसूस की जाने लगी है, लोग सुबह के समय जब जॉगिंग के लिए जाते हैं, मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, अब थोड़े थोड़े गर्म कपड़ों में नजर आने लगे हैं। बाइक सवार भी अब थोड़े गर्म कपड़े पहनने के निकलने लगे हैं और अब मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि दिवाली के आसपास ठंड में और इजाफा देखने को मिल सकता है। वहीं स्काईमेट वेदर के अनुमान के मुताबिक 23 और 24 अक्टूबर को दिल्ली एनसीआर के अंदर कुछ हल्की बारिश दर्ज की जा सकती है। तो ये था आज के मौसम का हाल। फिलहाल वेदर अपडेट में अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।